पानी की भ्रांतियों को लेकर जो मैंने वीडियो बनाया था, ये उसका एक अपडेटेड वीडियो है, क्योंकि मुझे पानी से जुड़े कुछ दूसरे आंकड़े मिले हैं जो बड़े अजीब हैं। मैं यहाँ लोगों के दिमाग में चलने वाले विचारों की बात करने वाला हूँ। चलिए सबसे पहली भ्रांति की बात करते हैं। जब तक आपको प्यास लगती है, आप पहले से ही डिहाइड्रेटेड हो चुके होते हैं। ये बात पूरी तरह से गलत है। पता नहीं लोगों को ऐसे आइडिया कहां से आते हैं। आप तो फिर खाने को लेकर भी ये बात कह सकते हैं कि जब तक आपको भूख लगती है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है, आप भूखमरी के करीब पहुंच चुके होते हैं। आपके शरीर में विभिन्न प्रकार की अनुभूतियां होती हैं, प्यास लगना उनमें से एक अनुभूति है। आपका शरीर आपको बताता है कि कब उसे पानी चाहिए। पता नहीं कौन ये हमारे दिमाग में डाल रहा है कि हमें प्यास लगने का इंतजार नहीं करना चाहिए। हमें बताया जा रहा है कि प्यास लगने से पहले ही हमें पानी पी लेना चाहिए। हमारा शरीर प्यास की अनुभूति कर सकता है। प्यास का एहसास आपको तब नहीं होता जब आपके दिमाग को कोई क्षति पहुंचती है, दिमाग में कोई ट्यूमर होता है, दिमाग में कोई ऑटोइम्यून बीमारी होती है, या ऐसा भी हो सकता है कि आप अपनी डाइट के जरिए पर्याप्त नमक प्राप्त नहीं कर रहे हैं। उस स्थिति में आपका खून बहुत ज्यादा पतला हो जाएगा। इसलिए अगर आपके शरीर में पर्याप्त नमक नहीं है तो आप में प्यास लगने का एहसास खत्म हो सकता है। मैं आपसे कहूंगा कि आपको अपनी प्यास पर ध्यान देना चाहिए। पानी तभी पिएं जब आप प्यासे हों। अगले पॉइंट की बात करें तो आपको तब तक पानी पीना चाहिए जब तक कि आपकी पेशाब का रंग पानी जैसा ना हो जाए। मैं आपको बता दूं कि आपकी पेशाब का रंग पानी जैसा नहीं होना चाहिए, इसका रंग हल्का पीला होना चाहिए, यही इसका नॉर्मल रंग है। अगर आपकी पेशाब बहुत ज्यादा साफ है तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका खून बहुत ज्यादा पतला है। अगर आपकी पेशाब का रंग गहरा पीला है तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि आपको ज्यादा पानी पीना चाहिए, इसका मतलब ये हुआ कि आपके लिवर में कोई प्रॉब्लम है, क्योंकि लिवर इस पिगमेंट से छुटकारा पाने की कोशिश कर रहा है। अगर आपकी पेशाब में झाग बन रहा है तो ये किडनी की प्रॉब्लम की तरफ इशारा करता है, या हो सकता है कि आप जरूरत से ज्यादा प्रोटीन खा रहे हैं। आपको पानी पीते रहना चाहिए ताकि आपका पेट भरा रहे और आप कम खाएं। आपको क्या लगता है कि पानी आपके पेट में जमा रहेगा? ज्यादा पानी पीने से आपका वजन कम नहीं होगा। वैसे आंकड़े बताते हैं कि अगर आप कोल्ड ड्रिंक्स के बजाय पानी पिएंगे तो आपका वजन कम हो सकता है, क्योंकि ऐसा करने से आपके शरीर में शुगर नहीं जाएगी। वैसे सच तो ये है कि केवल पानी पीने से आपका वजन कम नहीं होगा। अगला पॉइंट ये है कि ज्यादा पानी पीने से आपके टॉक्सिन्स बाहर निकल जाएंगे। अधिकांश टॉक्सिन्स फैट सॉल्यूबल होते हैं। ये टॉक्सिन्स फैट सेल्स के अंदर जमा हो जाते हैं। इन टॉक्सिन्स को आप बहुत ज्यादा पानी पीकर शरीर से बाहर नहीं निकाल सकते। चलिए अगले पॉइंट पर चलते हैं। पानी आपको डिहाइड्रेट होने से बचाएगा। जाहिर सी बात है कि हाइड्रेशन के लिए आपको पानी की जरूरत है, लेकिन आपको इलेक्ट्रोलाइट और समुद्री नमक भी चाहिए, जो असल में एक इलेक्ट्रोलाइट ही है। अगर आप बहुत ज्यादा पानी पिएंगे तो आपके शरीर से सोडियम नाम का मिनरल खत्म होने लगेगा। यहाँ हमें एक कंडीशन देखने को मिलती है जिसे हाइपोनेट्रीमिया कहते हैं, जहां आपके खून में सोडियम की मात्रा कम हो जाती है। आपके दिमाग में सूजन और पानी भर सकता है, आपको ऐंठन का सामना करना पड़ सकता है, आपको कमजोरी महसूस होगी, आपको सिरदर्द होने लगेगा, आप चिड़चिड़े होने लगेंगे, आपको सोचने समझने में प्रॉब्लम आ सकती है, यहाँ तक कि आप कोमा में भी पहुंच सकते हैं।
मैं आपको एक सिचुएशन के बारे में बताता हूं। जब मैं प्रैक्टिस कर रहा था तब मेरे पास कुछ लोग आते थे जिन्हें हाई ब्लड प्रेशर था। वे डायूरेटिक मेडिसिन ले रहे थे जिसे लेने से आपके शरीर का सोडियम कम हो जाता है। लोगों को बहुत ज्यादा पानी पीने के लिए कहा जाता था, जिसके कारण सोडियम और भी कम हो जाता है। लोग कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं, चाय पीते हैं और इनके अलावा वे कसरत करके पसीना भी बहाते हैं। लोगों को कई साइड इफेक्ट्स का सामना करना पड़ता है। इसलिए अगर आप खुद को हाइड्रेट करना चाह रहे हैं तो आपको तरल चीजें पीनी चाहिए, लेकिन आपको सोडियम का भी ध्यान रखना चाहिए और बहुत ज्यादा पानी पीने से बचना चाहिए। जब प्यास लगे तभी पानी पिएं। आपका शरीर आपको बताएगा कि उसे कब पानी चाहिए। आपको बस उसकी बात समझनी होगी। अगर आप कसरत कर रहे हैं, अगर बाहर गर्मी है, अगर आपको पसीना आ रहा है, अगर आप सोना लेकर बाहर निकले हैं या अगर आपने बहुत ज्यादा शराब पी है तो आपको बहुत ज्यादा पानी पीना पड़ सकता है। अगर आपको किडनी के स्टोन से खतरा है तो आपको रोजाना कम से कम ढाई लीटर पानी पीना चाहिए। मैं पानी के खिलाफ नहीं हूं, मैं जरूरत से बहुत ज्यादा पानी पीने के खिलाफ हूं क्योंकि उसके कारण शरीर में असंतुलन पैदा हो सकता है। अगले पॉइंट पर चलते हैं। लोग कहते हैं कि खाने से ठीक पहले आपको बहुत सारा पानी पीना चाहिए। वैसे तो आप खाने से पहले पानी पी सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर किसी इंसान को एसिडिटी, अपच, सीने में जलन या ब्लोटिंग का सामना करना पड़ रहा है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि उसके पेट में पर्याप्त एसिड नहीं है। उस सिचुएशन में खाने से ठीक पहले बहुत ज्यादा पानी पीना आपके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहेगा, खासकर अगर आप इन लक्षणों का सामना कर रहे हैं। मैंने आपको ये बात भी बताई है कि अगर आपकी किडनी में पथरी है तो आपको रोजाना कम से कम ढाई लीटर पानी पीना चाहिए। ऐसा करने से पेशाब बहुत ज्यादा गाढ़ी नहीं होगी। अगर आपको गाउट या यूरिक एसिड के क्रिस्टल की प्रॉब्लम है तो उसके लिए आप पानी में थोड़ा बेकिंग सोडा मिलाकर उसे पी सकते हैं, जिसकी मदद से गाउट के लक्षण कम होने लगेंगे। अगर आपको किडनी स्टोन की प्रॉब्लम है तो आप पानी में नींबू का रस मिलाकर पी सकते हैं, क्योंकि नींबू में मौजूद सिट्रेट ऑक्सलेट के साथ जुड़ जाएगा और कैल्शियम के साथ ऑक्सलेट का जुड़ना रुक जाएगा। अगर आप कम कार्ब वाली कीटोजेनिक डाइट के साथ पर्याप्त नमक नहीं खा रहे हैं और बहुत ज्यादा पानी पी रहे हैं तो उसके कारण आपको प्रॉब्लम हो सकती है, आपको कमजोरी का सामना करना पड़ सकता है। उस सिचुएशन में आपको कीटो फ्लू या कीटो फटीग का सामना करना पड़ेगा। इनकी रोकथाम के लिए आपको पर्याप्त नमक लेने की जरूरत है। आपने ये भी सुना होगा कि ज्यादा पानी पीना किडनी के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि इससे किडनी को साफ करने में मदद मिलती है और ये अच्छी तरह काम कर पाती है। लोग सोचते हैं कि अगर वे किडनी को पानी की मदद से साफ करते रहेंगे तो किडनी स्वच्छ हो जाएंगी। ये बात सच नहीं है। ऐसा करने से किडनी जरूरत से ज्यादा काम करने को मजबूर हो जाएंगी। ज्यादा पानी पीने से किडनी साफ नहीं होंगी। मैं आपको बता दूं कि किडनी खून को फिल्टर करने और खून में मौजूद कई चीजों को रिसाइकल करने का काम करती हैं, लेकिन कोई जरूरी नहीं है कि ज्यादा पानी पीने से किडनी साफ हो जाएंगी। ऐसी कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है जो इसकी पुष्टि करती हो। जब आप कुछ खाते हैं, उदाहरण के लिए अगर आप सब्जियां खा रहे हैं तो सब्जियों में अस्सी से पचानवे प्रतिशत पानी होता है। आपको अपनी सब्जियों से अच्छी खासी मात्रा में पानी मिल जाता है। यहां तक कि मीट में भी साठ से पैंसठ प्रतिशत पानी होता है।
जब आप शरीर का फैट बर्न करते हैं तो उससे पानी भी पैदा होता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि जब आप फैट को ऑक्सीडाइज करते हैं तो उससे माइटोकॉन्ड्रिया में पानी और कार्बन डाइऑक्साइड पैदा होती है। सच तो ये है कि आप जितना फैट बर्न करेंगे, आप ऑक्सीजन के कारण उससे ज्यादा पानी पैदा करेंगे। दूसरे शब्दों में कहें तो मान लेते हैं कि आपने आधा किलो फैट बर्न किया। इतना फैट बर्न करने पर आप आधा किलो से थोड़ा ज्यादा पानी पैदा करेंगे। ये बात थोड़ी अजीब जरूर है, लेकिन सच है। लेकिन केवल उसी पानी के भरोसे ना रहें। दिन के अलग अलग समय में पानी पीना कोई बुरा नहीं है, लेकिन जरूरत से ज्यादा पानी पीने के लिए खुद पर जोर ना डालें, क्योंकि पानी पीना हर एक इंसान के लिए अलग अलग होता है। ये कई चीजों पर निर्भर करता है। कोई चीज किसी इंसान के लिए अच्छी और दूसरे के लिए बुरी हो सकती है। जहां तक प्यास की बात है तो अगर आपको डायबिटीज है, उसके कारण आपकी प्यास बढ़ सकती है। अगर आपके खून में बहुत ज्यादा कैल्शियम है तब भी आपकी प्यास बढ़ सकती है। डायबिटीज और खून में बहुत ज्यादा कैल्शियम, जिसे हाइपर कैल्सीमिया कहते हैं, इनके कारण आपको बहुत ज्यादा पेशाब आ सकती है। इसी वजह से आपको ज्यादा प्यास लग सकती है। आशा है इस वीडियो से आपको पानी से जुड़ी कुछ अच्छी जानकारी मिली होगी। अगर आपने कार्बोनेटेड वाटर पर बनाया गया मेरा वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे यहाँ देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।